हेलो दोस्तों, आप देख रहे हैं Fk guru चैनल। दोस्तों, आज मैं इस वीडियो में बात करने वाला हूं कि बकरी आप जब खरीदने जा रहे हैं, बकरा खरीदने जा रहे हैं, तो आपको क्या-क्या चीज़ उसमें देख रेख करना है जिससे आपको नुकसान कम हो और बकरा जो या बकरी लेकर आए अच्छी नस्ल की हो और वो अच्छा बच्चा दे। ये सब चीज़ में हम आपको इस वीडियो में बताएंगे। तो दोस्तों, इससे पहले चैनल को आपने subscribe नहीं किया है तो रेड बटन पर क्लिक करके आप subscribe कर लीजिए, beal icon को भी दबा दीजिएगा, क्योंकि जो भी हमारा नया वीडियो होगा आपको नोटिफिकेशन डायरेक्ट आपको मिल जाएगा। और दोस्तों, अगर वीडियो आपको अच्छा लगे तो लाइक भी कर दीजिएगा, अपने दोस्तों को शेयर कर दीजिएगा, और जो भी आपका कमेंट हो आप कमेंट करके, आप सवाल हो आप कमेंट करके पूछ सकते हैं। और मैं एक बात और बता दूं दोस्तों, अगर आपको ये वीडियो देखना है तो पूरा वीडियो देखिए, अगर थोड़ा देखना है तो इसको स्किप करके अभी से हट जाइए, क्योंकि वीडियो थोड़ा सा बड़ा हो सकता है, इसलिए मैं बोल रहा हूँ। अगर आपको देखना हो तो पूरा देखिए। तो आइए दोस्तों, इस मैटर में बात करता हूँ। दोस्तों, आप जब भी बकरी खरीदने जाएं तो सबसे पहले उस अगर फार्म से खरीद रहे हैं तो फार्म को अच्छा से देख रेख करें, चेक करें कि वहाँ पर क्या सिस्टम है, क्या है। उसके बाद अगर आप मान लीजिए कहीं गांव से या देहात से ख़रीदने जा रहे हैं, लोकल एरिया से, तो आपको करना क्या है, अभी वहाँ पे भी लोग से पता कर लीजिए कि बकरी कैसी है, कितना बच्चा देती है, उसकी माँ किसी कैसी थी। यानी उसे क्या होता है कि मान लीजिए उसकी माँ तीन बच्चा देती थी तो उसका नस्ल भी यह है, तो हो सकता है कि ये भी तीन बच्चा देगी। अगर उसकी माँ एक बच्चा देती थी, बाई चांस ही है कि ये दो तीन बच्चा देगी, नहीं तो ये भी एक ही बच्चा देती है। तो ये सब नस्ल के ऊपर भी फर्क बहुत ज़्यादा पड़ता है। जैसे आप देखते हैं ना कि किसी के बाप का बाल नहीं है तो उसके भी बेटा को भी बाल बहुत कम ही चांस है रहना। वो क्या है कि नस्ल जो होता है उस नस्ल से उसी इससे चला आता है। इसी तरह आपको ये देखना है कि इसमें अच्छी नस्ल की जो बकरी, उसकी माँ जो है, उसकी माँ जो हो, उस सब चीज़ के बारे में आप पता कीजिए और पूछिए उनसे, या फिर अगल बगल लोग से भी पूछ सकते हैं अगर आप लोकल एरिया में जाते हैं तो। अगर आप फार्म में जाते हैं तो फार्म में से फार्मर से आप पूछ सकते हैं, जो वहाँ पर काम करता है उससे पूछ सकते हैं। वो हो सकता है कि वो आपको कुछ आपको न्यूज बताए। उसके बाद आपको अच्छा फार्म घूमना है कि क्या खिलाते हैं, क्या पिलाते हैं, क्या करते हैं, और कुछ देर तक ये नहीं कि गए और जाके गरीब खरीद लिए, उसको अच्छा से देख रेख कीजिए। बकरी को आगे पीछे चारों तरफ से अच्छी से देख रेख कीजिए। वो चंचल होनी चाहिए, क्योंकि चंचल होगी तो थोड़ा एक्टिव रहेगी तो सही है ना। उसे होता है क्या है कि वो बकरी जो है आपको बीमारी लगेगा कि बीमारी नहीं है, बहुत सी सुस्त रहेगी तो उसे बहुत से चांस होता है कि बीमारी का भी डर रहता है। तो ये चीज़ देखना है। उसके बाद उसकी लंबाई होनी चाहिए। जो बकरी है, अगर बकरा ले रहा है तो हटाइए, और बकरी अगर ले रहे हैं तो बकरी जो लंबी होनी चाहिए। उससे ये होगा कि आपका जो बच्चा देगा वो भी कहो कि बकरा हो या बकरी वो भी लंबी होगी, पैर लंबा होना चाहिए, पेट चौड़ा होना चाहिए। पेट इसलिए चौड़ा होगा तब भी तो ज़्यादा वो बच्चा देगी।
तो ये सब चीज़ आपको देखना है। उसके बाद करना क्या है कि आप उस बकरी का रोआ चेक कीजिए, रोआ के अंदर जो चमड़ा होता है, बाल के अंदर जो चमड़ा होता है उसको भी चेक कीजिए। उसमें क्योंकि लाइट आना चाहिए, लाइट जो मारता है बाल में या उस सब चीज़ आना चाहिए। इससे क्या होता है, बकरी जो है आपको अच्छी है। अगर उसमें कुछ ये है तो लाइट नहीं है तो उसमें थोड़ा सा बीमारी का ये रहता है। उसके बाद आप पता कीजिए कि इसको क्या क्या चीज़, कौन कौन सा इंजेक्शन दे दिया गया है, क्या कौन कौन सा इंजेक्शन बाकी है, क्या क्या खाती है, ये सब चीज़ इसके बारे में बात कीजिए। क्या आप इसको पिलाते हैं, क्या खिलाते हैं, ये सब जानकारी कीजिए। क्योंकि अगर पहली बार बकरी लेके आ रहे हैं तो कोशिश कीजिए कुछ वहाँ का जो खाने का आइटम वो लेकर आइए। उससे क्या होगा कि आहिस्ता आहिस्ता आपके फार्म पे उसको थोड़ा थोड़ा उसमें से भी दीजिए और अपना भी दीजिए, मिक्स करते करते लगभग पंद्रह दिन एक महीने खिलाइए। उसके बाद से पूरा अपना जो खाना देना है आपके एरिया में जो होता है वो चीज़ आप दे सकते हैं। अगर आप खरीद के बकरी लेकर आते हैं उससे पहले वहाँ पे उसका हरासमेंट का इंजेक्शन, जो भी इंजेक्शन होता है पीपीआर का, वो सब चीज़ आपको वहाँ से देकर लेके आना है। या आपको दो दिन बाद लेकर आइए, चार दिन बाद लेकर आइए, मगर ये सब चीज़ आपको दे कर लेके आना है। क्योंकि उससे ये होगा कि आपका जो भी बकरी है आपको मृत्यु दर कम होगा। तो दोस्तों ये सब चीज़ आपको बहुत ज़्यादा ध्यान देना है। और ये भी पता करना है ये बकरी कितने दिन पे बच्चा देती है, उसकी माँ कितने दिन पे बच्चा देती थी, कितना दूध देती इसकी माँ, या फिर ये कितना दूध देने वाली है या देगी। बहुत सी होती है प्रेग्नेंट बकरी बकरी रहती है या एक बार बच्चा दे दिए रहती है। तो इस सब चीज़ में आप जानकारी कीजिए, जाइए फार्म पे अच्छी तरह से घूमिए, फार्म पे घूम के अच्छी तरह से देखिए, दो घंटा चार घंटा उसको अच्छा से देखिए। बकरी चंचल होनी चाहिए, घूमने फिरने वाली होनी, खाने वाली होना चाहिए, वो भी देखिए जब खा रही है वो भी चेक कीजिए कितनी खा रही है, कैसे खा रही है, नहीं खा रही है। तो ये सब चीज़ आपको बहुत ज़्यादा ध्यान देना है। तब आप बकरी को आप वहाँ से खरीदे, खरीद कर लेकर आए, फिर आपको उससे क्या होगा कि आपको अच्छी अगर नस्ल है तो अच्छी नस्ल में अच्छा आपको बच्चा देगी, दो तीन चार बच्चा भी दे सकती है। तो उससे होगा कि आपको फ़ायदा होगा जितना बच्चा देगी। उसके बाद दूध अगर अच्छा देती है तो आप दूध भी निकाल के, के आप घर पे या फिर आप बेच सकते हैं। तो ये सब चीज़ से आपको फ़ायदा हो गया। या दूध अगर नहीं भी बेचना है तो आपको बच्चा जो है बच्चा पिएगा तो उससे उसको बच्चा भी जो आप तंदुरुस्त होगा। तो ये सब चीज़ आपको पूरा वहाँ पे देखिए क्या खिलाना पिलाना, पानी कौन सा पत्ती घास कौन सा देते हैं, सब चीज़ के बारे में जानकारी करना, उसके माँ बाप नस्ल किस नस्ल की है, क्या रेट क्या प्राइस, सब चीज़ के बारे में आपको वो जानकारी करना है। कोई बीमारी नहीं हो, कोई ये नहीं हो, मुंह आप चेक कर सकते हैं, अंदर बाहर मुंह आप खोल के देखिए उसका अच्छी तरह से जो चीज़ है आप पूरा चेक कीजिए। पैर हो कहीं भी जो जख्म नहीं हो, गर्दन में आप देखते हो कि बोल सब फूल जाता है गर्दन में, कौन सा फूल जाता है वो नहीं हो, गर्दन भी आप टोक कर एक बार बॉडी को भी अच्छा से चेक कीजिए, कहीं फूला तो नहीं है, कोई तो कोई रोग तो नहीं है। तो ये सब चीज़ से फिर आप फार्मर से भी आप पूछ सकते हैं। और कोशिश कीजिए कि आप जब भी मान लीजिए जा रहा है पचास सौ बकरी वहाँ पे है, खरीदने जा रहा है फार्मर ये फार्म में, तो आप कोशिश कीजिए अपने मन से लीजिए। ये नहीं कि जो फार्मर जो वहाँ का जो वो मालिक है वो बोला कि ये ले लीजिए वो ले लीजिए, नहीं, अपने मन से आप पूरा घूमिए फिरिए, उसको अकेले घूमिए उसमें और देखिए कौन आपको सूटेबल लग रहा है और देख कर आराम से चार घंटा पाँच घंटा उसको अच्छा से देख रेख कीजिए कितना खा रही है नहीं खा रही है, उसके बाद आप उसको खरीदिए, खरीद कर आप लेकर आइए। तो ये सब चीज़ आपको बहुत ही ज़रूरी है बकरी फार्म कर रहे हैं तो देखना, क्योंकि हर पॉइंट पे अगर आप देखते हैं तो आपको एक एक तरह से फायदा होने का चांस होता है। अब आप आंख बंद करके गए और बकरी खरीदे, बकरी खरीद के लेकर चला है, आप पता चला कि अभी बीमारी पकड़ ले या फिर खा नहीं रही है, फिर पानी नहीं पी रही है। दोस्तों इसी मेरे साथ में हुआ, तो मैं एक बार गाय गया लेके आया, मेरे को नहीं मालूम है, मैं गया जल्दी से खरीदा, खरीद के लेके मैं चला आया। अब सस्ता महंगा दोस्तों हटा होने पर यह हुआ कि यहाँ पर वो गाय आने के बाद कुछ खा ही नहीं रही थी और ना ही दूध वो देना चाह रही थी, दूध देती ही नहीं थी वो। उससे ये हुआ कि बाद में हमको छः हज़ार रुपया लॉस करके उसको बेचना पड़ा बहुत ही जल्दी, क्योंकि हम उसके बारे में पूरा जानकारी हम नहीं किया और हम लेके चला थे और ये बहुत बड़ा गलती कर दिए थे। मगर अच्छा हुआ कि उसको हम सेल कर दिए, तो इससे हमको लॉस हुआ छः हज़ार रुपया सिर्फ पंद्रह दिन में। यहाँ तक कि वो दो दो दिन तक दो दूध नहीं देती थी, बहुत दिक्कत हो रहा था उसको दूध दूने में, बांधने में, छान, इसलिए उसको भी सेल करके उसको हटा दिया गया। तो ऐसे ही आप बकरी को भी देखिए कि बकरी वो कैसी है या बकरा कैसा है, ये सब चीज़ को आप देख कर खाने पीने वाला होना चाहिए और तंदू घूमने फिरने वाला, टहलना कुदकने वाला होना चाहिए। उसे भी होगा कि वो बीमारी उसके अंदर नहीं है। अगर सुस्त बैठा हुआ है या पैर जो है, पैर जो होते देखिए आप, पैर सटा नहीं होना चाहिए, दोनों पीछे का जो पैर होता है वो सटा भी नहीं होना चाहिए। तो इस चीज़ को आप पूरा ध्यान दीजिए, ध्यान देकर आप बकरी खरीद के लेकर आइए और लाकर आप फार्म कर सकते हैं और फिर अपने हिसाब से आप पाल सकते हैं, खिला सकते हैं। और जो भी जानकारी हो फार्मर से लीजिए, क्या खिलाना है क्या पिलाना है, और कोशिश कीजिए कि ट्रेनिंग कहीं से ना कहीं से आप ट्रेनिंग ले लीजिए। ट्रेनिंग से बहुत फ़ायदा होता है, क्योंकि अगर आपको इंजेक्शन देना आ गया या फिर दवा देना आ गया, उससे ये होगा कि जो भी डॉक्टर के पास आपका जो पैसा लगता है वो पैसा आपको बचेगा और आपको बेनिफिट ज़्यादा होगा। और आजकल बकरी फार्म बहुत ज़्यादा हर जगह खोला जा रहा है और आज के जो नवयुवक जो लोग हैं वो ज़्यादा इस चीज़ में भाग ले रहे हैं। तो ये सब चीज़ आपको ध्यान देना है। ये वीडियो आपको थोड़ा बोरिंग लगा होगा, मगर इसमें बहुत सी जानकारी आपको ऐसी दी गई है कि जो आपके लिए बहुत ही फायदा होगा। हर चीज़ में आपको वीडियो में आपको कुछ कुछ पॉइंट आपको नॉलेज भी है, कुछ पॉइंट ऐसा होता है कि जो आपको जानकारी नहीं है और आपको इसे मालूम नहीं है।
और दोस्तों ये सबसे पहले पता कर लीजिए कि वो बूढ़ी नहीं हो और ज़्यादा दिन और ज़्यादा दिन तक बच्चा पैदा नहीं की हो। आप दो बार, तीन बार, एक बार बच्चा दी हो, उस बकरी को भी लेके आ सकते हैं या फिर जो है वो भी बकरी को लेके आ सकते हैं। तो ये सब चीज़ आपको पूरा अच्छी तरह से ध्यान देना है दोस्तों। और बाकी आप ऊपर वाला का नाम लेकर फार्म कीजिए और आप मेहनत कीजिए। आप अपने आदमी के ऊपर उस फार्म को मत छोड़िए कि कहीं उसका आप ये नहीं कि मेरा आदमी देख रेख कर रहा है। आप ज़रूर मेहनत कीजिए, जब तक आप सक्सेस नहीं होते हैं तब तक आप मेहनत करते रहिए। और साथ में जो आदमी अगर रखे हुए हैं तो कोई बात नहीं है, वो आदमी भी काम करेगा, आप भी कीजिए, मगर जब तक आप सक्सेस मत होइए तब तक आप उस फार्म को छोड़िए मत, आपको वहाँ पे लगे रहना है। तो ये सब चीज़ दोस्तों आपको बहुत ज़्यादा ध्यान देना है। तो दोस्तों अगर ये वीडियो आपको अच्छा लगे तो लाइक कर दीजिए और चैनल को अगर सब्सक्राइब नहीं किया तो जल्दी सब्सक्राइब करके बेल आइकन दबा।